नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel AGRIMENTORS पर। आज एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक आप लोगों के साथ डिस्कस किया जाएगा। ये टॉपिक आपके जनरल नॉलेज पर्सपेक्टिव भी बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके आने वाले एग्जाम के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये टॉपिक मैं ये मानूँगा कि अगर आपको राइस को जानना है तो इस टॉपिक को अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है। तो आज हम काफ़ी ऐसे फैक्ट है जो शायद आप लोग जानते भी होंगे या नहीं जानते हैं, तो आज के बाद आपको कभी भी इसमें दिक्कत नहीं आने वाली। बहुत छोटा टॉपिक है, बहुत कम समय में कवर करेंगे। पहले फोकस करिएगा कि इस टॉपिक के ऊपर। और दूसरी बात, अगर आपको हमारे वीडियोस पसंद आते हैं तो दूसरे लोगों को भी बताएँ ताकि मैक्सिमम लोग हम इस चीज़ के साथ जोड़ सकें। एक ऐसा चैनल, एक ऐसा परिवार हम बिल्ड कर सकें जहां पर नॉलेज को ही प्राइमरी फोकस किया जाता है और नॉलेज को ही स्प्रेड किया जाता है। तो आज का सेशन आप लोगों के लिए, यहाँ पर हम पैडी के बारे में डिस्कशन करेंगे, ब्राउन राइस के बारे में बात करेंगे, हेड राइस क्या होता है, White Rice क्या होता है, Fortified Rice क्या होता है, तो इसके बारे में हम डिस्कशन करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूं तो राइस के थोड़ा सा जो स्पीसीज का एक डिस्ट्रीब्यूशन रहता है उसके बारे में मैं आपको एक मिनट में बताने की कोशिश करता हूं। तो सबसे पहले आपका यहां पर क्या है कि जो आपका एवोल्यूशनरी स्पीसीज है, जो हम प्रेजेंट टाइम में कल्टीवेटेड स्पीसीज है हमारी राइस की या पैडी की, वो क्या है। तो हम लोग जानते हैं कि अभी प्रेजेंट टाइम में जो कल्टीवेटेड स्पीसीज है वो Oryza sativa indica, Oryza sativa japonica, Oryza glaberrima, ये हमारी प्रेजेंट टाइम में कल्टीवेटेड स्पीसीज है। लेकिन जो ओराइजा सटाइवा इंडिका और जैपोनिका है, इन दोनों का ही जो प्रोजिनेटर या एंसेस्टर माना जाता है वो हमारा wild annual species Oryza nivara को माना जाता है। लेकिन जो ओराइजा ग्लैब्रिमा, इसका जो आपका प्रोजिनेटर कंसीडर किया जाता है वो वाइल्ड स्पीसीज आपकी ओराइजा ब्रेविल्यूगेटा को कंसीडर किया जाता है। लेकिन अगर हम बात करें तो आपका इनका भी यहां पर जो वाइल्ड एक प्रकार से पेरिनियल स्पीसीज जो इसकी प्रोजेनेटर कंसीडर की जाती है ओराइजा निवारा की, वो हमारी है ओराइजा रेफिपोगन, और उसी प्रकार से ब्रेविल्यूगेटा की जो आपकी स्पीसीज है वो है ओराइजा लॉन्गिस्टेमिनेटा, ठीक है। लेकिन अगर हम बात करें तो ओराइजा सटाइवा इंडिका और जैपोनिका का जो ओरिजिन है वो हम साउथ ईस्ट एशिया और साउथ एशिया को कंसीडर करते हैं, लेकिन ओराइजा ग्लेब्रिमा जो है उसका हम ओरिजिन वेस्ट अफ्रीका को कंसीडर करते हैं। तो ये हमारा एक छोटा सा डिस्ट्रीब्यूशन के अकॉर्डिंग जो आपका स्पीसीज जो डिस्ट्रीब्यूशन है उसके बारे में मैंने डिस्कशन किया, और ये उम्मीद करता हूं कि आपको हेल्प मिलेगी कि किस प्रकार से और कहां से इनका ओरिजिन हुआ है। तो ये आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, कभी इनके प्रोजिनेटर के बारे में या फिर इनके एंसेस्टर के बारे में अगर क्वेश्चन आते हैं तो आप आराम से ये आंसर कर सकते हो, और खासकर इनके ओरिजिन के रिगार्डिंग तो ये भी आपके लिए क्या रहेगा, ईजी रहेगा इसको आंसर करना।
अब अगर हम बात करें तो जो आपका आज का मेन टॉपिक है उसके ऊपर डिस्कशन करना चाहेंगे। तो आप लोग जानते हैं कि जो हमारा राइस है, फील्ड कंडीशन से हम जिस रफ राइस को लेकर आते हैं, पैडी को लेकर आते हैं, उसको एक प्रॉपर मिलिंग प्रोसेस के थ्रू निकाला जाता है। उसके बाद हम Brown Rice या आपका White Rice जो हम कंज्यूम करते हैं वो हमारे को मिलता है। तो अगर हम बात करें तो सबसे पहले इसकी जो मिलिंग की प्रोसेस है वो हमें White Rice प्रोड्यूस करना है या आपका Brown Rice प्रोड्यूस करना है, उसके लिए प्रॉपर प्रोसेस होती है, जैसे क्लीनिंग करना, फिर उसको जो है आपका हलिंग करना या शेलिंग करना, शेलिंग करने के बाद उसमें से आपका जो है ग्रेडिंग करना अगर Brown Rice है, लेकिन अगर उसे White Rice प्रोड्यूस करना चाहते हैं तो प्रॉपर मिलिंग प्रोसेस करना। मिलिंग में भी फर्दर आपकी दो से तीन प्रोसेस हो जाती हैं। फिर उनको जो है आपका अगर आपके हेड राइस, यानी कि हेड राइस का मतलब ये होता है कि जो राइस का पूरा ग्रेन है, है ना, उसका थर्ड फोर्थ पार्ट जब तक प्रेजेंट रहेगा वो हमारा जो है हेड राइस रहेगा, लेकिन उससे छोटा हो जाता है फिर हम उसको हेड राइस नहीं बोलते हैं। और यानी कि जब टूट जाता है, कई बार क्या होता है जब मिलिंग प्रोसेस करते हैं तो ग्रेन के टूटने के चांसेस रहते हैं। आगे हम इसके भी बात, बारे में बात करेंगे कि ग्रेन को टूटने से कैसे बचाया जाता है, आजकल हम किस प्रोसेस को अडॉप्ट करते हैं। लेकिन ये एक जस्ट आपका फ्लो चार्ट है जिसको हम लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं कि किस प्रकार से किया जाता है। लेकिन यहां पर जो मेन प्रोसेस है वो कुछ इस प्रकार से आप लोग अंडरस्टैंड कर सकते हैं। देखो क्या होता है कि जो हमारा पैडी है, ये हमारी फील्ड कंडीशन में पैडी होती है, इसको हम लोग रफ राइस भी बोलते हैं। ये आप लोग ध्यान रखना, ये हमारा क्या कहलाता है, रफ राइस। अब जब इस रफ राइस के ऊपर जो हल प्रेजेंट है या जो शेल प्रेजेंट है उसको डी हस्किंग प्रोसेस के थ्रू या डी हलिंग, इसको डी हस्किंग, हस्किंग भी बोल सकते हैं या डी हलिंग भी बोल सकते हैं या आपका शेलिंग प्रोसेस भी इसको हम लोग बोल सकते हैं। और इस प्रोसेस के द्वारा क्या होगा कि इसमें जो आपका रेजिड्यू है जिसको हम हस्क बोलते हैं ये आपका सेपरेट किया जाएगा और उसमें से आपका Brown Rice यहां पर अलग निकल कर आएगा। इसके ऊपर एक लेयर प्रेजेंट होती है जिस लेयर को हम लोग बोलते हैं एल्यूरोन लेयर। क्या बोलते हैं? एल्यूरोन लेयर। और ये एल्यूरोन लेयर प्रेजेंट होने के कारण ही इसको एल्यूरोन लेयर भी बोल सकते हो या फिर इसको हम लोग ब्रान भी बोल सकते हैं। जो इसके ऊपर ये आपकी लेयर प्रेजेंट है वो उसको हम क्या बोल सकते हैं, आपका ब्रान भी बोल सकते हैं। और जब हम इसकी मिलिंग प्रोसेस करेंगे, यहां पर ये हमारा क्या किया गया है, मिलिंग किया गया है, तो जब मिलिंग प्रोसेस की जाती है तो इसके ऊपर का ब्रान रिमूव हो जाता है और ये हमारा इसका क्या होता है, ब्रान। और ये ब्रान आपका न्यूट्रिएंट पर्सपेक्टिव काफी इंपॉर्टेंट माना जाता है। इसमें zinc, iron, folic acid, vitamin A, ठीक है, तो ये आपके काफी न्यूट्रिटिव वैल्यू प्रेजेंट होती है जो कि during the D, sorry, during the milling process ये हम लोग रिमूव कर देते हैं और उसके बाद में हमारा White Rice हमारे सामने आता है। इसीलिए बोला जाता है कि जो आपका Brown Rice है वो आपका न्यूट्रिटिव वैल्यू में ज्यादा होता है, न्यूट्रिटिव कंटेंट उसमें प्रेजेंट ज्यादा अवेलेबल होता है, ठीक है। लेकिन मिलिंग के बाद जब हम इस राइस को निकालते हैं तो उसको फर्स्ट, सेकंड और थर्ड पास, ये डिपेंड करता है कि हम उसके ऊपर जो पॉलिशिंग कर रहे हैं, जो उसकी मिलिंग कर रहे हैं वो कितना ज्यादा कर रहे हैं, तो उसके अकॉर्डिंग उसमें दो से तीन पास में निकाला जाता है और फाइनली हमारे पास एक मिल्ड राइस जो होता है वो आपका प्रेजेंट होता है। लेकिन जब इनको सेकंड पास में से निकाला जाता है तो मेनली क्या होता है कि इसमें से जो आपके ब्रोकन राइस होते हैं उनको सेपरेट किया जाता है, उनको अलग किया जाता है, क्योंकि ब्रोकन राइस उसकी क्वालिटी को क्या कर देते हैं, डिटेरियोरेट कर देते हैं। और यही ब्रोकन राइस बाद में यूज किया जाता है या तो आपका डायरेक्टली जैसे खीर जैसे प्रोडक्ट बनाने के लिए, या फिर जो आपके आ, मतलब गरीब लोग हैं उनको डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है। तो उसमें अब इस बात को हमेशा याद रखना कि ब्रोकन राइस FCI के द्वारा कभी डिस्ट्रीब्यूट नहीं किए जाते, लेकिन प्रेजेंट टाइम में क्या हो रहा है कि ब्रोकन राइस के थ्रू फोर्टिफाइड राइस भी बनाया जा रहा है। आगे हम देखेंगे कि कैसे बनाते हैं। लेकिन यहां पर जब हम मिलिंग कर लेते हैं तो फिर हम उसको कुकिंग भी कर सकते हैं और ये हमारा जो कुक्ड राइस है वो कुछ इस प्रकार से देखने को मिलता है। तो अगर हम वही बात है कि आपके अलग अलग प्रकार के राइस होते हैं, जैसे बासमती राइस है, नॉन बासमती राइस है, तो उनके जो ग्रेन है उनकी लेंथ के ऊपर डिपेंड करता है। आपको पता है कि भाई जो आपके बासमती राइस होते हैं वो लेंथ में क्या होते हैं, थोड़े से ज्यादा होते हैं, और दूसरा उसमें एक एरोमा प्रेजेंट होती है, खुशबू प्रेजेंट होती है, ठीक है। तो यहां अगर हम बात करें तो जो हमारा शेल है वो कुछ इस प्रकार से होता है। देखो ये आपका एक प्रकार से ग्रेन होता है जो इंटरनली हम लोग निकालते हैं। इसके ऊपर से जब हम आपका डीहस्किंग करते हैं या शेलिंग प्रोसेस करते हैं तो उस केस में हम इस छिलके को जो हमारा लेमा और पेलिया होता है इसको रिमूव किया जाता है, और एक्चुअल में ये फील्ड कंडीशन में ये होता है, इसको हम लोग बोलते हैं आपका Rough Rice. क्या बोला जाता है आपका? Rough Rice, या फिर यही हमारा होता है पैडी। और इसमें से निकालने के बाद ये हमारा जो ग्रेन है इसको हम लोग क्या बोलते हैं आपका Brown Rice, ठीक है। तो पहली बात आपको यहां पर इमेज से क्लियर हो गई होगी। अब इसमें होता क्या है ये देखो आप लोग, जब इसमें से ये इंटरनली White Rice प्रेजेंट है, फिर उसके ऊपर एक ब्राउन लेयर प्रेजेंट है और उसके ऊपर आपका हस्क प्रेजेंट है। तो हम लोग यहां पर क्या करते हैं, जब उसकी यहां पर डी हस्किंग करते हैं तो Brown Rice आपका अलग हो जाता है, छिलका आपका अलग निकल जाता है, और ये आपके इस मशीन के थ्रू जो आपकी डी हस्किंग जो शेलर प्रोसेस होती है उसके थ्रू इसको निकाला जाता है, पैडी को इसमें डाला जाएगा तो ये आपका इस प्रकार से सेपरेट हो जाता है, ठीक है। तो ये हमारी पहली प्रोसेस है। अब इसमें जो मिलिंग सिस्टम होता है, वैसे ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो उसके शेलिंग को भी रिमूव करना भी, जब हम आ, आपका इंटरनेशनल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पर बात करेंगे या फिर और भी ऑथेंटिक सोर्सेज के थ्रू हम डिस्कशन करते हैं तो वो बोलते हैं कि पूरी प्रोसेस ही हमारी मिलिंग के अंडर में रखी जाती है। और जैसे कि हम बात बोलते हैं तो वन स्टेप मिलिंग में, पहले स्टेप मिलिंग में हम क्या करते हैं, उसके हस्क को रिमूव करते हैं। और अगर हम टू स्टेप मिलिंग कर रहे हैं तो उसके अंदर आपका जैसे फॉर एग्जांपल जो ब्रोकन राइस है उनको अलग किया जाएगा, और मल्टी स्टेज में जैसे विलेज मिलिंग या फिर आपका कमर्शियल मिलिंग होती है तो कंप्लीट उसका जैसे पहले में हम उसको रिमूव करेंगे, ऊपर से आपका डीहस्किंग करेंगे, फिर हम उसमें क्या करेंगे आपका, है ना। तो ये प्रॉपर देखिए यहाँ पर सीक्वेंस आपका बना हुआ है। जैसे सबसे पहले अगर हम बात करते हैं तो वन स्टेप मिलिंग में केवल क्या होता है, हस्क और ब्रान को रिमूव किया जाता है एक ही पास में, ठीक है। हस्क और ब्रान को एक ही स्टेप में क्या किया जाता है, रिमूव किया जाता है। दूसरा टू स्टेप प्रोसेस में क्या होता है, पहले में हम हस्क को रिमूव करते हैं, दूसरे प्रोसेस में ब्रान को सेपरेट आपका किया जाता है। यानी कि जो आपका यहां पर पहली बार में हमारे पास ब्राउन राइस आया, अब इस ब्राउन राइस के ऊपर क्या है, आपकी ब्राउन लेयर प्रेजेंट है, और ये ब्राउन लेयर थोड़ी सी ब्राउन कलर और येलोइश कलर की होती है, इसलिए हम इसको जो है आपका जो है ब्राउन राइस भी बोलते हैं, क्योंकि उसका कलर वैसा आपका इमर्ज आउट होता है। लेकिन जब उसको रिमूव कर देते हैं तब हमारे पास व्हाइट राइस निकल कर आता है। तो इसमें आपका ब्रान को भी रिमूव कर दिया जाएगा, यानी कि ब्राउन राइस को व्हाइट कर दिया जाएगा, मिलिंग कर दिया जाएगा। लेकिन मल्टी स्टेज मिलिंग में क्या होता है, जैसे यहां पर विलेज या लोकल कंजप्शन के लिए मार्केटिंग जब करते हैं तो पहले उसको प्री क्लीन किया जाता है, साफ किया जाता है, फिर उसकी डी हस्किंग करते हैं या डी हलिंग करते हैं, एक ही बात होती है, यानी कि हल को रिमूव करना या हस्क को रिमूव करना। उसके बाद आपके पैडी को सेपरेट किया जाएगा, जो ग्रेन्स है उनको अलग कर दिया जाएगा ब्राउन राइस को, और आपके हस्क को रिमूव करके अलग कर दिया जाएगा। फिर उसकी व्हाइटनिंग की जाती है, यानी कि पॉलिशिंग की जाती है, आपके ब्राउन को सेपरेट किया जाता है। फिर उसकी ग्रेडिंग की जाएगी और सेपरेट किया जाएगा व्हाइट राइस, और फिर उसकी मिक्सिंग की जाएगी और मिक्स्ड आपका यहां पर, यहां पर अगर हम बात करें तो कई बार देखो एक चीज यहां पर आपका है कि मिक्स्ड पॉलिशिंग की जाती है और लास्ट में क्या होता है कि उसको वेट करके हम लोग पैकेजिंग करके आपका जो है मार्केटिंग कर देते हैं। ये हमारा एक प्रोसेस रहता है मल्टी स्टेज मिलिंग के अंदर। तो मल्टी स्टेज मिलिंग में हमारा क्या आ रहा है कि जो आपका हस्किंग है वो एक प्रकार से मिलिंग का ही क्या रहता है, पार्ट रहता है। इसलिए आप लोगों ने कई बार डायरेक्टली वर्ड सुना होगा कि हम जो मिलिंग करते हैं या फिर शेलिंग करते हैं, बड़े कंफ्यूज रहते हैं कि सर राइस में मिलिंग होता है, शेलिंग होता है, हमें पता ही नहीं चलता। तो एक्चुअली में जब मिलिंग करते हैं तो आपका डी हलिंग या डी हस्किंग उसका ऑटोमेटिक पार्ट होता है, शेलिंग उसका ऑटोमेटिक पार्ट होता है। तो हमेशा याद रखना कि जब मिलिंग करते हैं तो मिलिंग एक्चुअली में 68 से लेकर 72% तक होती है। ये डिपेंड करता है, कहीं पर आपका 66 भी लिखा हुआ मिलेगा, लेकिन ये डिपेंड करता है आपकी वेराइटी के ऊपर डिपेंड करता है, डी हस्किंग और सॉरी मिलिंग प्रोसेस के ऊपर डिपेंड करता है कि किस प्रकार से मिलिंग किया जा रहा है। तो अगर प्रॉपर इस प्रकार से किया जाएगा तो ये हमारा 66% के नियर अबाउट निकलेगा। लेकिन नॉर्मल अगर हम मिलिंग करते हैं तो उसमें क्या होता है कि आपका 68 से 72% तक भी मिलिंग परसेंटेज को फाइंड आउट किया गया है वेराइटीज के अकॉर्डिंग या प्रोसेस के अकॉर्डिंग। बात समझ में आई? तो ये आपका एक सिंगल रेंज होती है, इसको आप एक वर्ड नहीं बोल सकते हो कि इतना ही परसेंटेज मिलिंग में होता है। तो इसीलिए ज्यादातर ये रेंज में आपका आंसर भी आता है कि 68 से 72% या 66 से 70% तक और एक ऑन एन एवरेज आपका देखने को मिलता है। वहीं अगर हम <clears throat> बात करें तो ये आपका जो ग्रेन पैडी पूरा का पूरा फील्ड कंडीशन में था, उससे जब अलग किया गया तो हस्क कुछ इस प्रकार से था, इसमें से ग्रेन आपका क्या हो चुका है, रिमूव हो चुका है।
अब अगर हम बात करें तो इस हस्क को हम लोग यूज कर सकते हैं आपके एनर्जी या नॉन एनर्जी प्रोडक्ट के लिए, यानी कि अगर एनर्जी में यूज कर रहे हैं तो इसको इलेक्ट्रिकल पावर जनरेट करने के लिए, हीट एनर्जी जनरेट करने के लिए, फ्यूल एज ए यूज करने के लिए, जैसे हम हाउस होल्ड में यूज कर सकते हैं, ठीक है, इलेक्ट्रिसिटी के लिए यूज कर सकते हैं। तो अलग-अलग आपका यहाँ पर इथेनॉल प्रोडक्शन करने के लिए यूज कर सकते हैं, बायोचर के लिए यूज कर सकते हैं। लेकिन agriculture में यूज कर रहे हैं तो इसको एनिमल प्रोडक्शन के लिए और बायोचर के लिए यूज कर सकते हैं, या फिर इंडस्ट्रियल यूज में इसका आज को आपको पता होगा फाइबर बोर्ड वगैरह बनाया जाता है। अभी रिसेंट एक मैं नाम भूल गया, एक पता नहीं कोई प्लास्टिक वगैरह इससे तैयार किया गया है जो इसका राइस का बनाया गया है। इसी प्रकार से सीड बेड वगैरह भी बनाए जाते हैं जो इससे बना सकते हैं। तो काफी मतलब अलग-अलग यूज में इसको हम लेके आ सकते हैं, जो हमारे लिए काफी इंपॉर्टेंट हो सकता है, जो एक इंपॉर्टेंट सोर्स रहता है किसका, एनर्जी का, ठीक है, या फिर एनिमल के फीड के लिए भी इसको यूज कर सकते हैं। अब हमारा जो ग्रेन होता है, अब इसका जो एक प्रकार से ये आपका यहां पर ग्रेन था और इसको यहां पर जब रिमूव किया गया इसका छिलका, तो ये ब्राउन राइस आपके सामने कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। वहीं अगर हम बात करें तो ये आपका ब्राउन राइस है और ये आपका White Rice होता है, मतलब इसके ऊपर से आपका एल्यूरोन लेयर को उतार दिया गया है, ब्रान को उतार दिया गया है और फिर हमारा ये White Rice आपको देखने को मिलेगा। उसी प्रकार से ये आपका ब्रान होता है और ब्रान के अंदर मेनली देखो एडिशनली आपका क्या है, जैसे iron, zinc, fatty acid, folic acid, ये मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं जो इसके अंदर आपके प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। अब यहां पर अगर हम बात करें तो ये आपका राइस ब्रान है और अप्रोक्सीमेटली 100 किलोग्राम राइस को जब हम क्या करेंगे, मिलिंग करेंगे, तो उससे आपका 5 से 10 किलोग्राम क्या मिलता है, ब्रान मिलता है। और ये राइस ब्रान क्या होता है, एक मिक्सचर ऑफ सब्सटेंसेस होता है, किसके, इसके अंदर प्रोटीन, फैट, ऐश और क्रूड फाइबर आपका प्रेजेंट रहता है और इसीलिए ये आपका हाईली न्यूट्रिटिव होता है। इसके अंदर आपके प्रोटीन के साथ साथ इसमें आपके विटामिन बी और विटामिन ई भी प्रेजेंट होता है और इसमें आपका नॉर्मली अगर हम बात करें तो एंटीऑक्सीडेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं और एज वेल एज इसमें आपका ऑयल कंटेंट भी प्रेजेंट होता है जो 10 से 23% तक आपका रेंज में वेरी करता है अकॉर्डिंग टू वही स्पीसीज और अकॉर्डिंग टू आपका वेराइटीज। तो इसमें क्या रहेगा, आपका राइस ब्रान जो होता है उसमें 10 टू 23% क्या प्रेजेंट होता है, ऑयल कंटेंट प्रेजेंट होता है। तो ये भी आपको याद रखना है क्योंकि एग्जाम में कई बार ये भी चीजें पूछ ली जाती है। उसी के साथ अगर हम बात करें तो आफ्टर हार्वेस्टिंग, अब जैसे अगर हम बात करें तो ये आपका ब्रान की बात की गई थी और हस्क की बात की गई, तो हस्क आपको पता है रिमूव कर दिया गया है ना, वो प्रोसेस आपका रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करें तो पैडी डी हस्कर कैसे होते हैं, तो ये आप लोग देख सकते हैं, मैंने इनिशियल में आपको दिखाया था। तो ये आपके दो कन्वेयर इस प्रकार से रहते हैं, है ना, रोलर्स, और इन रोलर्स के बीच में से क्या होता है, निकाला जाता है पैडी को, तो फिर आपके ग्रेन, और ये एक प्रकार से कंबाइंड प्रोसेस इसमें दिखाया गया कि इसमें से निकाला जाता है और ये आपके जो ग्रेन और जो आपका हस्क है वो रिमूव हो जाता है डी हस्कर के थ्रू। ये आपके रोलर्स रहते हैं जिनके थ्रू ये आपका सेपरेट किया जाता है, है ना। और नेक्स्ट अगर हम बात करें तो अगेन आप रबड़ रोलर डी हस्कर को देख सकते हो, ये आपके हस्क इस प्रकार से क्या कर दिया जाएगा, अलग कर दिया जाएगा।
वहीं आपकी ये भी एक अलग प्रोसेस रहती है, ये भी डी हस्कर और जो है पूरा प्रोसेस है कंप्लीटली राइस प्रोसेसिंग का, ठीक है, ये रहता है। और फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो यहाँ पर आपका आ, हाँ ये रहेगा। अब इसमें जैसे क्या हुआ है कि भाई फर्स्ट प्रोसेस में क्या होता है, आपका process of bran extracting is called as milling, और नेक्स्ट आपका milling of brown rice is done in the three passes, first second and third pass, ठीक है। ये हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। अब यहाँ पर आपका ये है White Rice जो कि नॉर्मली आपको मिलता है, और ये आपका उसके थ्रू क्या हुआ, जब हम सेपरेट करेंगे तो ब्रोकन राइस भी आपको अलग से मिलेगा, ठीक है। अब हम ब्रोकन राइस को भी बाद में यूज करते हैं, मैं बताता हूं ब्रोकन राइस को किसमें यूज करते हैं, आपके फोर्टिफाइड राइस को प्रोड्यूस करने के लिए यूज करते हैं। वैसे अगर हम बात करें तो ब्रोकन राइस का क्या किया जाता है, इसका एक आपका आटा बनाया जाता है, इसको पीस लिया जाता है, और पीसने के बाद जब आटा इसका तैयार हो जाएगा फिर इस आटे के अंदर आपके जो फोर्टिफाइड यानी कि जैसे फॉर एग्जांपल विटामिन्स है, है ना, तो इसके अंदर मेनली क्या होता है, जब इसको आयरन है, फॉलिक एसिड है या विटामिन बी ट्वेल्व है, इनको क्या किया जाता है, ऐड किया जाता है, ठीक है। अब जैसे यूएस जैसी कंट्रीज होती है वो तो क्या करती हैं, व्हाइट राइस के ऊपर ही आपका स्प्रे करके एक लेयर जो है उसके ऊपर क्या कर देती है, बना देती है, जिससे क्या हो जाता है आपका फोर्टिफाइड राइस तैयार हो जाता है। लेकिन हमारी कंट्री के अंदर मेनली जो इसको किया जाता है वो इस प्रकार से रहता है कि फोर्टिफिकेशन के लिए हम लोग क्या करते हैं, आपका राइस का हम पहले एक फ्लोर तैयार करते हैं, आटा बनाते हैं, उसके अंदर आपके न्यूट्रिशन को एडिशन किया जाता है और उसके बाद क्या होता है फिर उसकी वापस से अगेन जो है प्रिंटिंग की जाती है राइस की, और वो आपके ग्रेन जो है उनको वापस से तैयार किया जाता है और फिर उनको क्या किया जाता है, जो नॉर्मल और नेचुरल आपका राइस होता है व्हाइट राइस, उसके अंदर मिक्स कर दिया जाता है। क्योंकि प्रेजेंट टाइम में आज इंडिया में ज्यादातर अगर हम बात करें तो हर घर में अप्रोक्सीमेटली 6 से 8 किलोग्राम बोला जाता है कि राइस का कंजप्शन होता है, और इसलिए उसी राइस के थ्रू आपका, क्योंकि हम व्हाइट राइस में ऑलरेडी क्या कर चुके हैं, न्यूट्रिएंट्स को रिमूव कर चुके हैं, तो इससे क्या हो रहा है कि लगातार पॉपुलेशंस के अंदर आपको कहीं ना कहीं न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी देखने को मिलती है, और ये जो न्यूट्रिएंट डेफिशिएंसी है उसकी वजह से ही क्या होता है, मॉल न्यूट्रिशन की समस्याएं बढ़ती हैं। और इसीलिए गवर्नमेंट ने डिसीजन लिया कि अगर हम फोर्टिफाइड राइस डिस्ट्रीब्यूट करेंगे FCI के थ्रू तो उससे क्या होगा कि आने वाले टाइम में जो आपके फूड है वो प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो पाएगा और जनता जो है ज्यादा बेटर फूड आपके ग्रेन को कंजप्शन कर पाएगी। तो इससे क्या होगा, जो न्यूट्रिटिव जो प्रॉब्लम है वो आपकी जनता के बीच में या पीपल के बीच में, लोगों के बीच में नहीं आएगी। तो ये आपका राइस का फोर्टिफिकेशन किया जाता है। वहीं अगर हम बात करें तो राइस फोर्टिफिकेशन क्या है, ये एक प्रोसेस है जिसके अंदर क्या होता है, माइक्रो न्यूट्रिएंट जो कि राइस के अंदर हमारा मिलिंग प्रोसेस के दौरान रिमूव हो जाता है, उनको एडिशन करना, उनको इंप्रूव करना, ताकि जो मिनिमम आपका जो न्यूट्रिशन रिस्क है पीपल के अंदर हेल्थ में वो आपका कम से कम हो सके। और इसी के साथ एक छोटा सा आपका करंट का डेटा है। करंट का डेटा ये है कि प्रेजेंट टाइम में पूसा नरेंद्रा और के एन वन और Pusa C R D K N two, ये दो आपकी काला नमक वेराइटी डेवलप की गई है। किसके द्वारा? ये आपकी न्यू दिल्ली I R I के द्वारा डेवलप की गई है। इन दोनों वेराइटीज को याद रखना, इनके रिगार्डिंग भी आपके एग्जाम में क्वेश्चंस हो सकते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट थे, लेकिन यहां पर एक हेड राइस की भी बात करूंगा कि हेड राइस क्या होता है।
तो जो हमारा व्हाइट राइस हमने प्रोड्यूस किया था यहाँ पर, ये हमारा क्या होता है, हेड राइस होता है। और याद रखना हेड राइस जो है वो आपका इस ग्रेन का मिनिमम थर्ड फोर्थ पार्ट जब तक रहेगा तब तक हम उसको क्या बोलेंगे, हेड राइस बोलेंगे। लेकिन अगर जैसे ही ये थर्ड फोर्थ से थोड़ा साइज कम हो जाएगा तो उस केस में हम इसको हेड राइस नहीं बोलेंगे, फिर ब्रोकन राइस हम इसको क्या करते हैं, कंसीडर करते हैं। समझ में आ गया? तो ये हमारा क्या है, हेड राइस। तो ये आपका यहाँ पर इंपॉर्टेंट टॉपिक था, उम्मीद करता हूं कि आपको हेल्प मिली होगी इसके अंदर समझने की। तो ये आपका आज का टॉपिक और आज का एक सेशन, और इसी प्रकार के और भी सेशंस आप लोगों के लिए मिलते रहेंगे। आने वाले टाइम में हम लोग कोशिश करेंगे कि आपको टाइम टू टाइम इसी प्रकार के इंटरेस्टिंग सेशंस और आपके लिए नॉलेजेबल सेशन प्रोवाइड करवाते रहें। लेकिन आप लोग भी एक काम करिए, जल्दी से लाइक शेयर और सब्सक्राइब का बटन दबाइए। और अगर आप हमारे नए बैच ICAR-NET एग्रोनॉमी के साथ जुड़ना चाहते हैं तो जल्दी से आप जो है एप्लीकेशन पर जाकर हमसे जुड़ सकते हैं या फिर हमें डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हैं nine three zero six zero two triple one zero पर। Thank you so much, have a great day. जय हिंद, जय भारत।